कोविड के नए वेरिएंट ओमिक्रॉन को देखते हुए शासन और स्वास्थ्य विभाग ने तैयारी शुरू कर दी है। सरकारी मेडिकल कॉलेज और इंदिरा गांधी शासकीय मेडिकल कॉलेज मेयो में ऑक्सीजन सहित सभी सुविधाएं के साथ एक अलग वार्ड तैयार किया जा रहा है।
पालक मंत्री नितिन राउत ने कहा कि सरकारी मेडिकल कॉलेज में पोस्ट कोविड मरीजों की इलाज और मार्गदर्शन के साथ साथ उन्हें बेहतर आहार के बारे में जानकारी भी दी जाएगी। सोमवार को इस संबंध में बैठक पालक मंत्री की अध्यक्षता में संभागीय आयुक्त कार्यालय में हुई, जहां पर ओमिक्रॉन को लेकर सभी ने विस्तार से चर्चा की। पालक मंत्री से लिए वरिष्ठ अधिकारियों को जरूरी निर्देश भी दिए। इस बैठक में टास्क फोर्स ने कहा कि वैक्सीन लगाने वालों में ओमिक्रॉन की संभावना कम होती है, इसलिए जरूरी है कि वैक्सीनेशन में तेजी लाई जाए। शहरी क्षेत्रों में वैक्सीन का पहला 100 प्रतिशत हो चुका है, लेकिन ग्रामीण क्षेत्रों में अभी 90 प्रतिशत लोगों को ही वैक्सीन लगी है। पालक मंत्री ने जिले में वैक्सीनेशन का लक्ष्य पूरा करने पर जोर दिया। उन्होंने कहा कि टीकाकरण के लिए ग्रामीण क्षेत्रों के सरपंच और शहर में अधिकारियों के साथ मिलकर इस मुहिम को पूरा किया जाए। बैठक में पालक मंत्री ने कहा कि जिले में टास्क फोर्स को बाल रोग विशेषज्ञ को संक्रमण को रोकने के लिए एक अलग से बच्चों के लिए टास्क फोर्स का गठन कराना चाहिए, जहां बच्चों के उपचार के साथ सही जानकारी और बेहतर सुविधा उपलब्ध की जाए। कोरोना संक्रमण रोकने के लिए जिले में आवश्यक दवाओं की आपूर्ति के साथ ही ऑक्सीजन, वेंटिलेटर आदि की भी समीक्षा की गई।